एक छोटे से गांव में, जहां हर ओर हरियाली थी और खेतों में फसलें लहराती थीं, वहां एक प्यारा सा प्यार चमगादड़ रहता था। उसका नाम था पिंकू। पिंकू बहुत ही दोस्ताना और चंचल था। हर रात वह गांव के चारों ओर उड़ता और गांव की गतिविधियों को देखता रहता था। उसी गांव में एक मशहूर मसाला बेचने वाला आदमी भी रहता था, जिसका नाम था मोहन। मोहन का मसाला व्यापार दूर दूर तक प्रसिद्ध था। लोग उसकी दुकान पर दूर दूर से मसाले खरीदने आते थे। मोहन अपने मसालों को बहुत ही प्यार और मेहनत से तैयार करता था, इसलिए उसके मसाले इतने खास थे। एक रात जब पिंकू उड़ते उड़ते मोहन की दुकान के पास पहुंचा, तो उसने देखा कि मोहन बहुत चिंतित लग रहा है। पिंकू ने सोचा, आखिर मसाला मैन मोहन क्यों इतना परेशान है? पिंकू ने हिम्मत जुटाकर मोहन से पूछा, मोहन भैया, आप इतने उदास क्यों हैं? क्या कोई समस्या है? मोहन ने गहरी सांस ली और कहा, पिंकू, मेरी मसालों की एक खास खेप आज बाजार में भेजनी थी, लेकिन अचानक मेरा सबसे खास मसाला गायब हो गया है। बिना उस मसाले के मेरी खेप अधूरी है और मुझे बहुत नुकसान होगा। पिंकू ने मोहन की चिंता को समझा और कहा, मोहन भैया, मैं आपकी मदद करूंगा। मुझे बताइए कि वह मसाला कैसा दिखता है और उसकी क्या खासियत है। मोहन ने बताया, वह मसाला लाल रंग का है और उसकी खुशबू बहुत तेज है। उसे सूंघते ही लोग उसकी ओर खींचे चले आते हैं। पिंकू ने सोचा और कहा, ठीक है मोहन भैया, मैं उस मसाले को ढूंढने की कोशिश करता हूँ। पिंकू ने अपनी तेज उड़ान भरते हुए गांव के कोने कोने में तलाश शुरू की। उसने हर जगह देखा, लेकिन मसाले का कहीं भी अता पता नहीं था। तभी उसे याद आया कि गांव के पास एक पुराना और परित्यक्त मंदिर है, जहां शायद वह मसाला हो सकता है। पिंकू ने मंदिर की ओर उड़ान भरी और वहां पहुंचकर चारों ओर देखा। मंदिर के अंदर घना अंधेरा था, लेकिन पिंकू की नजरें तेज थीं। उसने एक कोने में कुछ चमकते हुए देखा। वह पास गया और देखा कि वही लाल मसाला था, जिसे मोहन ढूंढ रहा था। पिंकू ने खुशी से उड़ते हुए मसाले को अपनी चोंच में पकड़ लिया और तेजी से मोहन की दुकान की ओर लौट आया। मोहन ने पिंकू को मसाले के साथ देखा तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने पिंकू को धन्यवाद कहा और मसाले को अपनी खेप में जोड़ दिया। मोहन ने तुरंत मसाले की खेप को बाजार भेज दिया और उसकी बिक्री बहुत अच्छी हुई। मोहन ने पिंकू को गले लगाया और कहा, तुमने मेरी बहुत बड़ी मदद की है, पिंकू।
मैं तुम्हारा यह एहसान कभी नहीं भूलूंगा। पिंकू ने मुस्कुराते हुए कहा, मोहन भैया, दोस्ती में धन्यवाद की कोई जरूरत नहीं होती। आप हमेशा मेरे लिए खास रहेंगे। मोहन ने भी मुस्कुराते हुए पिंकू को एक खास उपहार दिया, एक छोटा सा घंटी, जिसे पिंकू अपने गले में पहन सकता था। मोहन ने कहा, जब भी तुम यह घंटी बजाओगे, मैं समझ जाऊंगा कि तुम यहाँ हो। कुछ समय बाद गांव में एक बड़ी त्योहार की तैयारी होने लगी। सभी गांव वाले उत्साहित थे और मोहन ने सोचा कि इस बार वह कुछ नया मसाला तैयार करेगा जो सभी को आश्चर्यचकित कर देगा। लेकिन मसाले के लिए एक खास जड़ी बूटी की जरूरत थी जो केवल जंगल के गहरे हिस्से में मिलती थी। मोहन ने पिंकू से कहा, पिंकू, मुझे तुम्हारी फिर से मदद चाहिए। मैं उस जड़ी बूटी को लाने के लिए जंगल में जा रहा हूँ, लेकिन मुझे तुम्हारी निगरानी चाहिए। पिंकू ने तुरंत हामी भरी और दोनों जंगल की ओर चल पड़े। जंगल के गहरे हिस्से में पहुंचना आसान नहीं था। रास्ते में कई बाधाएं थीं, घने पेड़, झाड़ियां और जंगली जानवर। लेकिन पिंकू की निगरानी और मोहन की दृढ़ता के कारण वे आगे बढ़ते रहे। अंत में उन्हें वह जड़ी बूटी मिल गई जिसकी उन्हें तलाश थी। मोहन ने जल्दी से जड़ी बूटी को इकट्ठा किया और पिंकू के साथ वापस गांव की ओर चल पड़ा। रास्ते में एक बड़ी मुसीबत आ गई। एक जंगली तेंदुआ उनके रास्ते में आ गया। मोहन और पिंकू दोनों डर गए, लेकिन पिंकू ने अपनी सूझबूझ से काम लिया। उसने तेंदुए का ध्यान भटकाने के लिए जोर जोर से घंटी बजाई। तेंदुआ घंटी की आवाज से भ्रमित होकर दूसरी दिशा में भाग गया और मोहन और पिंकू सुरक्षित गांव पहुंच गए। गांव पहुंचकर मोहन ने नई जड़ी बूटी से मसाला तैयार किया और त्योहार के दिन सभी गांव वालों को वह मसाला परोसा। मसाले का स्वाद और खुशबू इतनी अनोखी थी कि सभी गांव वाले मोहन की तारीफ करने लगे। पिंकू ने भी गर्व से देखा कि उसकी मदद से मोहन ने इतनी बड़ी सफलता हासिल की। इस घटना के बाद मोहन और पिंकू की दोस्ती और भी गहरी हो गई। मोहन ने पिंकू को अपना व्यापारिक साझेदार बना लिया और दोनों मिलकर मसाला व्यापार को नई ऊंचाइयों तक ले गए। कहानी का अंत होते हुए भी यह हमें सिखाती है कि सच्ची दोस्ती और टीम वर्क से किसी भी मुश्किल का सामना किया जा सकता है। पिंकू और मोहन की कहानी ने सभी श्रोताओं को प्रेरित किया और उन्हें यह सिखाया कि विश्वास और मेहनत से हर समस्या का हल निकाला जा सकता है। इस तरह कहानी ने न सिर्फ मनोरंजन किया, बल्कि एक महत्वपूर्ण सीख भी दी।